Dear students, good morning. GYANDOOT second session में आपका स्वागत है। मैं doctor Ashish Garg, associate professor in chemistry, Seth R N Ruia government college, Ramgarh Shekhawati, district Sikar, Rajasthan. बच्चों, आज हम अध्ययन करेंगे Heterocyclic compounds, जो कि राजस्थान के लगभग सभी विश्वविद्यालय के बीएससी पार्ट थर्ड के, अ, सेकंड पेपर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में ये, अ, सिलेबस का पार्ट है। एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। बीएससी पार्ट फर्स्ट में यहां पर हम, अ, विषम चक्रीय यौगिक Heterocyclic compounds, मैं आपको एक बात बता दूं बेटा कि इलेवेंथ ट्वेल्थ क्लास में जब ऑर्गेनिक केमिस्ट्री अध्ययन हम शुरू करते हैं तो इस तरह की कंपाउंड्स हम पढ़ते हैं कॉमनली। तीन carbon prop ane single bond है, तो these are the aliphatic compound, aliphatic compound, right. बच्चों यहां पर वन टू थ्री, अगर हम इन कार्बन को जोड़ दें इस तरह से, इस तरह की यौगिक, राइट। यहां पर इनको हमने जोड़ा, हमें इस बात का ध्यान रखना है कार्बन टेट्रावेलेंट होता है, so that C H two, C H two, C H two, इस तरह के कंपाउंड, और इनको हम क्या कहते हैं, this is the propane, तीन carbon prop ane, so this is the cyclopropane, right. बच्चों देखिए यहां पर ये जो रिंग बनती है, वलय बनती है, इसमें सभी कार्बन हैं, राइट। हम इसको कहते हैं सभी कार्बन हैं कार्बोसाइक्लिक। बीएससी पार्ट फर्स्ट में इसको आपने काफी डिटेल में पढ़ा है, कार्बोसाइक्लिक, राइट। समान परमाणु हैं, हम कहते हैं समचक्रीय यौगिक, होमोसाइक्लिक, राइट। एक नाम इसका हो गया कार्बोसाइक्लिक, एक नाम अभी अभी मैंने बताया कि वलय में सभी परमाणु समान होते हैं, इसलिए हम इसको कहते हैं homocyclic, right. This is the heterocyclic. Anyway, मैं आपको एक बात और क्लियर कर दूं, यहां पर, अ, This is the aliphatic compound, right. और बच्चों देखिए ये साइक्लिक कंपाउंड्स हैं, और कौन से कंपाउंड्स हैं? Aliphatic. So these are the alicyclic. और alicyclic compounds BSc part first में हम अध्ययन करते हैं। बच्चों यहां पर हम शुरू कर रहे हैं इस तरह के यौगिक, और मैं आपको बता दूं कि <clears throat> हम जब अपने प्रैक्टिकल रिकॉर्ड में या किसी भी ऑब्जर्वेशन टेबल में, ऑब्जर्वेशन टेबल जब हम बनाते हैं तो सबसे पहला कॉलम हमारा होता है इस तरह से, हम इस तरह से फॉर्म करते हैं सीरियल नंबर, राइट। ये मैं आपको आज के टॉपिक से कनेक्ट कर रहा हूं। हम लिखते हैं सीरियल नंबर, तो आपको हमेशा एक चीज का ध्यान रखना है कि यहां पर सल्फर, नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन, ये तीन कॉमन हेटेरोएटम हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर। मैंने बच्चों देखिए यहां पर इस चीज को मेंशन किया है, heteroatom sulphur, nitrogen and oxygen होते हैं। तो जब भी आपको ध्यान करना हो Heterocyclic compounds का, आप सीरियल नंबर ध्यान रखिए, तो आपको इमीडिएटली क्लिक करेगा इस बात को कि सल्फर, नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन ये तीन कार्बनिक रसायन में विषम परमाणु होते हैं। बच्चों यहां पर हमने बात की समचक्रीय यौगिक, यानी चक्र में समान परमाणु। मैंने एग्जांपल दिया cyclopropane, cyclobutane, cyclo you know carbon बढ़ाते जाइए, उसी तरह से हम cyclopropane, butane, cyclopentane, cyclohexane and so on. बच्चों यहां पर जब रिंग के अंदर you know अलग एटम आते हैं, मैं आपको बता दूं कि इस तरह से यदि रिंग के अंदर सल्फर आ गया, ये कार्बन है, ये कार्बन है, ये कार्बन है, ये कार्बन है, लेकिन ये डिफरेंट एटम, तो इस तरह के कंपाउंड्स इनको हम कहते हैं विषम परमाणु। हमने यहां फर्स्ट सेशन में इंट्रोडक्शन में स्टार्ट किया है कि Heterocyclic एक ग्रीक वर्ड है। यहां पर हेट्रो का मतलब होता है कि साइक्लिक वलय के अंदर किसी डिफरेंट एटम का आना। देखिए यहां एक इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि कुछ कंपाउंड्स लाइक इपॉक्साइड्स, बच्चों इपॉक्साइड्स में रिंग के अंदर ऑक्सीजन होती है, है ना, ईथर के समजात होते हैं ये लोग, ये, ये जो होते हैं इपॉक्साइड्स, ये ईथर के you know सजातीय होते हैं। गामा एंड डेल्टा लैक्टोन, इनकी स्ट्रक्चर विषम चक्रीय होती है, राइट। अ, देखिए बच्चों, बच्चों, अ, बीएससी पार्ट सेकंड के अंदर और बीएससी पार्ट थर्ड के अंदर कार्बोहाइड्रेट्स के अंदर हम लैक्टोन्स के बारे में पढ़ते हैं। वहां पर, अ, गामा लैक्टोन, डेल्टा लैक्टोन का फॉर्मेशन होता है और इसी तरह से, अ, ये पार्ट सेकंड की और पार्ट फर्स्ट के अंदर इनकी कई रिएक्शंस भी हैं। तो एपॉक्साइड्स एंड लैक्टोन, इनकी स्ट्रक्चर होती है हेट्रोसाइक्लिक, लेकिन इनको हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड्स की श्रेणी में नहीं रखते। इस तरह के कंपाउंड्स होते हैं बच्चों, like this, these are the epoxides, right. इस तरह के कंपाउंड्स होते हैं, लेकिन इनको हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड्स की श्रेणी में नहीं रखते। मैंने इस बात को यहां बताना, अ, जरूरी है क्योंकि हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड्स में दो बातें होती हैं। एक तो होता है यहां पर, एक तो इसमें होती है बच्चों हेटेरोएटम। देखिए कि जिनकी वलय में कम से कम एक विषम परमाणु हो, और विषम परमाणु क्या हो, जैसा मैंने आपको बताया है सल्फर, नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन, इनमें से एक एटम उपस्थित हो एवं एरोमेटिक प्रॉपर्टीज हो। ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है एरोमेटिक कैरेक्टर। इसके बारे में मैं बात करूंगा, अ, इसके बाद यहां बताऊंगा आपको मैं। तो हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड्स जिनके अंदर रिंग में यहां पर इस तरह से रिंग के अंदर सल्फर हो, नाइट्रोजन हो या ऑक्सीजन हो, और साथ में इसमें एरोमेटिक प्रॉपर्टीज भी उपस्थित हो, है ना। एरोमेटिक एक टर्म है और एरोमेटिक टर्म हम बच्चों ट्वेल्थ क्लास के अंदर और बीएससी पार्ट फर्स्ट के अंदर बेंजीन के अंदर हम अध्ययन करते हैं कि एरोमेटिक कंपाउंड वो होगा जिसको जो कि, अ, हकल के नियम का पालन, four n plus two pi electrons, ये आपने अध्ययन किया हुआ है। ये compounds it must have cyclic structure, it must have high resonance energy, it must, um, obey, um, you know, uh, it must have high resonance energy, pi electrons must be cyclically delocalized, और ये कुछ कंडीशंस हैं एरोमेटिसिटी के लिए। तो हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड्स वो होते हैं जिनमें रिंग के अंदर एक विषम परमाणु उपस्थित हो और साथ में एरोमेटिक प्रॉपर्टीज उपस्थित हो। तो बच्चों कहने का मतलब यह है कि कुछ compounds epoxides and lactones, right, structure तो इनका हेट्रोसाइक्लिक होता है, लेकिन ये हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड्स नहीं होते, क्योंकि ये कैसे होते हैं, अनस्टेबल, राइट, और इनके अंदर एरोमेटिक कैरेक्टर भी नहीं होते। फाइन। तो बच्चों देखिए आज का जो हमारा टॉपिक है कि इस प्रकार कौन से यौगिक हेटेरोसाइक्लिक हैं? स्थायी वलय संरचना, राइट, रिंग होती है और वो रिंग कैसी होती है? स्टेबल। ऐसे कंपाउंड्स जिनमें स्टेबल रिंग स्ट्रक्चर, जिनकी रिंग में कम से कम एक विषम परमाणु, वो सल्फर हो सकता है, नाइट्रोजन हो सकता है, ऑक्सीजन हो सकता है, तो स्टेबल रिंग स्ट्रक्चर जिसमें एक विषम परमाणु हो और साथ में एरोमेटिक प्रॉपर्टीज उपस्थित हो, राइट। इस तरह के कंपाउंड कहलाते हैं, you know, heterocyclic compound, इस तरह के यौगिक कहलाते हैं। बच्चों मैं फिर एक बार रिपीट कर रहा हूं कि हेट्रो एटम जो कि हेटेरोसाइक्लिक कंपाउंड विषम चक्रीय यौगिकों में कॉमनली होते हैं, तो these are the sulphur, nitrogen and oxygen. अब यहां पर एक बात और बच्चों मैंने बताया है कि कॉमनली 5 मेंबर्ड रिंग, यहां पर 1 2 3 4 5, इसी तरह से 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5 and this is the 6 membered, 1 2 3 4 5 6। तो कॉमनली 5 एंड 6 मेंबर्ड रिंग्स ये ज्यादा स्टेबल होती हैं। तो बच्चों यहां पर मैं फिर आपको एक बार बता दूं कि मैंने आपको बताया था कि बीएससी पार्ट फर्स्ट में एलिसाइक्लिक कंपाउंड्स, होमोसाइक्लिक कंपाउंड्स, तो बच्चों यहां पर हमने बेयर स्ट्रेन थ्योरी इसका हमने अध्ययन किया था और हमने ये देखा था कि 5 मेंबर्ड रिंग और 6 मेंबर्ड रिंग, इन दोनों रिंग्स के अंदर कम से कम स्ट्रेन होता है, तनाव होता है, क्योंकि कार्बन का बॉन्ड एंगल होता है 109 डिग्री 28 मिनट का, राइट। और बेयर स्ट्रेन थ्योरी क्या कहती है कि 5 membered rings and 6 membered ring, 5 सदस्यीय वलय एवं 6 सदस्यीय वलय, ये सबसे ज्यादा स्थायी होती है क्योंकि इनके अंदर सबसे कम विकृति स्ट्रेन होता है। तो बच्चों यहां पर मैंने यहां पर एग्जांपल दिए हैं, एक 5 मेंबर रिंग में सल्फर है, इसको नाम दिया है thiophene, and these are the tribal names, हम इन्हें कहते हैं रूढ़ नाम पद्धति। So that thiophene 5 member ring जिसमें नाइट्रोजन होता है, इसे हमने पिरोल कहा है। तीसरा मेंबर 5 मेंबर रिंग जिसमें ऑक्सीजन उपस्थित है, इसे फ्यूरिन बोला है। और बच्चों यहां पर 6 मेंबर रिंग, राइट, यहां पर नाइट्रोजन उपस्थित है और इसको हमने कहा है पिरिडीन।
मैं अक्सर, अ, जब कॉपीज चेक करता हूं बच्चों तो एक मैं बड़ी कॉमन गलती देखता हूं कि जब भी बच्चे ये स्ट्रक्चर लिखते हैं, क्योंकि ये सही है स्ट्रक्चर, इसी तरह से ये structure, this is the thiophene and this is the furan, ये दोनों स्ट्रक्चर सही हैं। और बच्चे कॉमनली क्या करते हैं, इस स्ट्रक्चर को लिखते हैं इस तरह से, बट this is wrong. आपको इस बात का ध्यान रखना है, nitrogen is trivalent, sulphur and oxygen bivalent, right. अब गलती क्यों होती है, जब पिरिडीन का स्ट्रक्चर लिखते हैं तो बच्चों देखिए 1 2 एंड 3, राइट। तो नाइट्रोजन, पिरिडीन में नाइट्रोजन ट्राइवेलेंट, ठीक है ना। तो यहां पर इस हाइड्रोजन का आप ध्यान रखें। हमारे टॉपिक के, आ, हमारे सिलेबस के अंदर जो कंपाउंड्स हैं, अ, Heterocyclic compounds में जिन्हें हमें अध्ययन करना है, thiophene, pyrrole, furan and pyridine. अब देखिए बच्चों, ये तो बात होती है कि ये इनके नाम हैं। जैसे मैंने आपको कहा सीरियल नंबर, you know, कोई भी टेबल हम फॉर्म करते हैं और टेबल फॉर्म करते हैं तो टेबल के अंदर फर्स्ट कॉलम में हम लिखते हैं सीरियल नंबर 1 2 3 4। और आपको मैं इस बात को यहां पर कनेक्ट कर रहा हूं कि sulphur, nitrogen and oxygen, these are 3 heteroatom, so that I mention here. अब ये जो हमने लिखा है सल्फर, नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन, तीन compounds, this is the thiophene, pyrrole and furin, uh, furan. और बच्चों यहां पर 6 मेंबर्ड रिंग जिसमें नाइट्रोजन उपस्थित है, इसका नाम है पिरिडीन। तो ये बच्चों ये नाम है ट्राइबल नेम्स। अब साइक्लिक कंपाउंड्स में जब हम आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर की बात करते हैं Heterocyclic compounds के, तो यहां पर प्रीफिक्स जो पहले आता है that is heteroatom को शो करता है। और हम यहां पर हेट्रोएटम के लिए जो प्रीफिक्स पूर्व लग्न, हिंदी में कहते हैं इसे पूर्व लग्न, ये जब हम शो करते हैं तो यहां पर सल्फर को कहते हैं थाया, नाइट्रोजन को एजा एंड ऑक्सीजन को ऑक्सा। ये मैंने यहां पर मेंशन किया है। और देखो बच्चों, 5 मेंबर्ड रिंग, ये जो 5 मेंबर्ड रिंग होती है इसको हम कहते हैं ओल, राइट। जैसे हम कहेंगे सल्फर, सल्फर थाया, तो this is the thiol. ये ओल क्या इंडिकेट करता है? ओल इंडिकेट करता है 5 मेंबर्ड रिंग को। और इस 5 मेंबर्ड रिंग में कौन सा हेट्रोएटम है? सल्फर, राइट। यहां पर एजो, ये क्या इंडिकेट करता है? नाइट्रोजन। और ओल इंडिकेट करता है बच्चों यहां पर 5 मेंबर्ड रिंग को। इसी तरह से ऑक्सोल, ये मैंने मेंशन किया है ऑक्सीजन हेटेरोएटम, इसका प्रीफिक्स मेंशन किया है यहां पर, तो this is the oxole. Six membered ring जब होती है तो बच्चों छह सदस्यीय वलय, इसको हम कहते हैं ईन, राइट। तो नाइट्रोजन जैसा हमने कहा aza, so this is the azine. यहां ईन क्या इंडिकेट करता है? सिक्स मेंबर्ड रिंग, और एजा इंडिकेट करता है यहां पर नाइट्रोजन को, राइट। तो हमने देखा कि किस तरह से हम, अ, Heterocyclic compounds के नामाकरण की बात करते हैं, बात करते हैं, और यहां पर ये नाम है इसके, इसके हैं tribal names and these are the IUPAC names. बच्चों मैंने यहां पर आपको बताया कि एक तो हेटेरोएटम उपस्थित हो, राइट, और दूसरा इंपॉर्टेंट चीज है एरोमेटिक प्रॉपर्टीज। एरोमेटिक प्रॉपर्टीज के बारे में हम commonly BSc, you know, twelfth class में और बीएससी पार्ट फर्स्ट के अंदर, अ, एरोमेटिक कैरेक्टर्स के बारे में पढ़ते हैं। तो देखिए, कोई भी कंपाउंड एरोमेटिक प्रॉपर्टीज शो करता है, वो कब शो करता है? देखिए इसमें, अ, इसको बताना जरूरी यहां पर है क्योंकि Heterocyclic compounds कौन से कंपाउंड्स को हम कहेंगे? एक तो जिनमें हेटेरोएटम हो और दूसरा, अ, हेटेरोएटम उपस्थित हो, स्टेबल रिंग हो, और, अ, एक इंपॉर्टेंट फीचर क्या है? एरोमेटिक प्रॉपर्टीज, राइट। तो बच्चों देखिए पहली प्रॉपर्टीज में क्या होती है? Huckel rule, four N plus two pi electrons ये उपस्थित हो, राइट। नंबर दो, कोई भी कंपाउंड एरोमेटिक कब होगा? It must obey Huckel's rule, right. Second thing, it must have cyclic structure. इसकी वलय कैसी होनी चाहिए? इस तरह की चक्रीय वलय होनी चाहिए। बच्चों यहां पर तीसरा character, pi electrons must be cyclically delocalized.
मैं आपको एक कॉमन एग्जांपल दे दूं बच्चों, हम इस तरह से पढ़ते हैं बेंजीन के बारे में। Benzene six pi electron, right, two pi electrons, two pi electron, two pi electron, और हम क्या करते हैं, it it is having six pi electrons. यहां पर एन बराबर वन, एन बराबर वन, तो कितने पाई इलेक्ट्रॉन्स हो गए? फोर इंटू वन प्लस टू बराबर सिक्स। बेंजीन में सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स उपस्थित होते हैं, हकल के नियम का पालन करती है। दूसरा, बेंजीन का साइक्लिक स्ट्रक्चर, समतलीय संरचना होती है। तीसरा, ये जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ये इलेक्ट्रॉन्स साइक्लिकली डीलोकलाइज्ड, चक्र में विस्थानीकृत होते हैं। देखिए बच्चों होता क्या है, हम स्ट्रक्चर कैसे लिखते हैं, केकुले स्ट्रक्चर इस तरह से, और इसका अगला स्ट्रक्चर लिखते हैं हम, we write like this. इस तरह से हम इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर लिखते हैं, अनुनादी संरचना, करेक्ट। तो तीसरी कंडीशन ये होती है। Now next, उच्च अनुनाद ऊर्जा, it must have high resonance energy. ये see this is the aromatic properties. Heterocyclic compounds कौन से होंगे? जिनमें एरोमेटिक प्रॉपर्टीज होंगी, और एरोमेटिक प्रॉपर्टीज क्या हैं? These are the aromatic properties, right. It must obey Huckel's rule. Huckel के नियम से इसमें पाई इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए, स्ट्रक्चर समतलीय साइक्लिक स्ट्रक्चर होना चाहिए, यहां पर पाई इलेक्ट्रॉन्स चक्र में विस्थानीकृत होने चाहिए, pi electrons must be cyclically delocalised, it must have high resonance energy, अनुनाद ऊर्जा का मान उच्च होना चाहिए। बच्चों मैं आपको क्लियर कर दूं कि बेंजीन की रेजोनेंस एनर्जी 36 किलो कैलोरी पर मोल, और बच्चों ये पिरिडीन, इसकी रेजोनेंस एनर्जी होती है 37 kilo calorie per mole, right. And यहां पर एक और फीचर होता है एरोमेटिक प्रॉपर्टीज के लिए, electrophilic substitution reaction. Electrophilic substitution, electrophilic substitution reaction, right. तो ये पांच कंडीशंस ये विषम चक्रीय यौगिक फॉलो करते हैं, इसलिए ये कंपाउंड्स Heterocyclic compounds कहलाते हैं। मैं इस टॉपिक को कंक्लूड करता हूं कि Heterocyclic compounds, cyclic compounds जिनमें हेट्रोएटम सल्फर, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन होते हैं, वलय होती है, चक्रीय संरचना होती है और ये चक्रीय संरचना इसके अंदर एरोमेटिक प्रॉपर्टीज होती हैं। इस तरह के यौगिक हेट्रोसाइक्लिक यौगिक कहते हैं। बच्चों, हम अपने नेक्स्ट टॉपिक के अंदर इंडिविजुअल मेंबर्स की केमिस्ट्री को स्टार्ट करेंगे। पिरोल, फ्यूरेन, थायोफीन, पिरिडीन, इनकी केमिस्ट्री को हम अध्ययन करेंगे। तो आज के सेशन में इतना ही, बाकी हम सेकंड सेशन के अंदर इंडिविजुअल मेंबर्स के बारे में अध्ययन शुरू करेंगे। Thank you very much.